आज हम सब Postgraduate Diploma in Human Resource Management के main-main topics का discussion करेंगे ठीक है? ये topic परने के बाद आप Postgraduate Diploma in Human Resource Management में आराम से पास हो जाएंगे मेरे नाम सुमुत कुमार से इनवपता है तो चलो शुरू करते हैं पहला topic है मानव संसाधन प्रबंधन के लक्षण अ सर्वव्यापी शक्ती एचारम प्रकृती में सर्वव्यापी है यह सभी संस्थानों में मौझूद रहता है एक संगठन में प्रबंध के सभी स्थरों को भेदता है बविश्य अनवभी मुकी प्रबावी अचारम संगठन को सक्षम उचित अविप्रेदित कर्मचारियों को उपलब्ध कराकर उनसे उनके दीर्व कालीन लक्षों को प्राप्त करने में सायता करता है अंतर अनुशाषनिक कार्य एचारम एक बहु अनुशाषनात्मक गतिविदी है जो मनुविज्यान, सामाजशास्त्र, मानुविज्यान, अर्थशास्त्र, आदी से प्राप्त ग्यान एवं इन्पूट्स का प्रयोग करता है दूसरा टॉपिक है व्यवार विज्यान परिवाशा 1963 बेरे लसन का यह कहना है कि व्यवार एक विज्यान, मानुव शास्त्र, सामाज शास्त्र, मनुविज्यान के पारसपरिक शेत्रों में कुछ अर्थों में अधिक है एवं कुछ अर्थों में उनके न्यून है मर्टन ने 1969 में व्यवार विज्यान को बताया कि यह विशय अंत्यंत प्राचीन है तथा उन्हीं अर्थार सामाज शास्त्र, राजनिती शास्त्र, आधिके सम्मिश्रण को ही एक नवीन विज्यान के रूप में व्यवारिक विज्यान माना गया है हेंडी एवं कर्टज के अनुसार, ट्रन सेक्षन, व्यवार विज्यान का अर्थ, किसी शेत्र में गटने वाली संपूर्ण क्रिया जिससे सभी पक्ष एवं सभी चरण को जो आपस में सम्मद्दित है एवं निरिक्षन कहीं स्वयम एक समान्य क्रिया का अंग है अपचारिक समू के मूल सिद्धान्त, प्रिंसपल्स और फॉर्मल ग्रूप, यद्यपी अपचारिक समू में कारेरत व्यक्तियों के मज़्य, स्वकारिता की बावना का उदय, उद्देश्यों की उपलब्दी से प्रेरित होता है फिर भी इस समू के कुछ मार्गदर्शक सिद्धान्त होते हैं, जैसे कारे का विशिष्टी करण, आदेश की श्रिंकला, निर्देश की एकता, नियंत्रण का विस्तार नेक्स टॉपिक है, अनुशाशन के उद्देश, अब्जेक्टिव्स ओव डिसिप्लन, निर्बाद कार्य संचालन है तू, संगठन के कारियों को निर्बाद गती प्रदान करना अनुशाशन का प्रथम उद्देश होता है जिस संगठन में जितना अधिक अनुशाशन व्याप्त होगा, उसके कारियों में उतनी ही अधिक गती बनी रहेगी, संगठन के कारियों में मितव्याइता के लिए, संगठन के कारियों में व्यतव्याइता के उद्देश से भी अनुशाशन की स्थापना के प्रयतन किये जाते हैं क्यूंकि अच्छे अनुशाशन के अंतरगत कारे निर्वाद गती से चलता है एवं बरबादी में कमी आती है नेक्स टॉपिक मानव संसाधन प्रबंधन के उद्देश योग्यता वक कारे कुशल कारे बल को गठित करना संस्थान में कारे रत सभी सदस्यों के लिए एक मजबूत संगठन तंत्र स्थाबित करना संस्थान के उद्देशों तथा कर्मचारी समों के उद्देशों की पूर्ती में एक सामन्जस्य बनाये रखना संस्थान के प्रगती के साथ साथ कर्मचारी व कर्मचारी समों के लिए भी प्रगती के अवसर निर्मित करना संस्थान के उद्देशों की पूर्ती हितु मानव संसाधन का प्रभावी रूप से उपियोग करना प्रत्येक कर्मचारी व उसके समूँ की आवशक्ता की पहचान कर उनको उचित सम्मान वेतन व अन्य लाब देना कर्मचारी हिद उनकी सामाजिक शुरक्षा चुनोती पूर्ण कारियों में सहायता मान सम्मान और सुरक्षा की जिम्मेदारी लेना उच्च नैतिक मूल्य तथा अच्छे मानव संबंद कर्मचारियों में बनाये रखने के लिए कार्य दशा में सुधार करना, मानव संपदा को निरंतर, प्रजिक्षन एवं विकास कारेक्रमों के माध्यम से मजबूत बनाये रखना, बेरोजगारी, अर्देरोजगारी, आय वधन के असमान वितरण को नियूनतम करने में योग्यतान देना, संस्थान के प्रबंधन में अभिव्यक्ति एवं विचारों की स्वतंद्रता, संस्थान में प्रभावी स्विकार्य एवं न्यायक नेत्रित्व देना, रोजगार को स्थाइत द्वेने हैतिव कार्य करने की अच्छी सुविधायं तदा पर्यावरण उबलब्द कराना नेक्स टॉपिक है कार्य संतुष्टी के मापन की पद्धती मेजिरमेंट ओव जॉब सेटिस्फेक्शन कार्य संतुष्टी एक ऐसी व्यवारिक्ता है जिसे हम सीधे नहीं माप सकते इसलिए तरीकों से इनहें मापा जाता है जिनमें रेटिंग स्केल क्रब निर्धारण यह प्रक्रिया कार्य संतुष्टी मापने के लिए एक समान प्रक्रिया हो एवं इस प्रक्रिया के द्वारा कर्मचारियों के विशेश संतुष्टी और असंतुष्टी के संपूर्ण रूत सामने आ जाते हैं सेगर्ड गुण दोश विवचन गटनाए क्रिटिकल इंसिडेंट इस माध्यम को प्रसिद्धी दिलाने में हर्सबर्ग को का योगदान रहा है इस माध्यम के द्वारा कर्मचारियों को पूरी स्थिति को बयान करनी के लिए कहा जाता है जिस पर वो कारी कर रहे हैं और कव वे पूर्ण संतुष्ट और असंतुष्ट होंगे इस स्थिती की गर्णा की जाती है कि इसके सकारात्मक एवं नकारात्मक व्यावारिकता क्या-क्या है थर्ड साक्षातकार इंटर्व्यू कारे संतुष्टी को नापने के लिए एक और पद्धती बताई गई है जो साक्षातकार के द्वारा किया जाता है यह पद्धती कार्य के प्रती व्यवार को गहराई से नापने का कार्य करती है कार्यवाही प्रक्रिया, प्रोसीडिंग प्रोसेस इस पद्धती के माध्यम से विभिन्न जानकारियां हासिल की जाती है जैसे कि कर्मचारी अपने कार्य के प्रती कैसा महसूस करते हैं इस तरह कार्य संतुष्टी का मापन हो जाता है नेक्स टॉपिक है अंतराश्ट्रिय मानव संसाधन व्यवसाइक शेत्र के बदलते परिवेश में अंतराश्ट्रिय HRM का महत्व अत्याधिक बढ़ गया है वैश्वी करण की विचारदारा बलवती हो चुकी है तथा पूरे संसार की व्यवसाइक सीमाय समाथ हो चुकी है भारती लोग विदेशों में व्यवसाइक करने जाएंगे विदेशी लोग भारत में उद्योग धंदे लगाएंगे इस आवागमन की प्रक्रिया में सांस्कृतिक विबनिता की बड़ी महत्वपूर्ण भूमिका होगी यदि सांस्कृतिक विबनिता को उचित रूप से प्रबंध नहीं किया गया तो सांस्कृतिक धक्का, that is cultural shock, खाना पढ़ सकता है एवं अंतराश्टिय व्यवसाय एवं प्रबंध की विचारदारा कमजोर पढ़ सकती है महत्व पूर्ण बात है एक, सांस्कृतिक विबनिता का विशय गंबीरिता से लिया जाए व्यवसाय के एवं अध्योगिक संगठनों को सांस्कृतिक धक्के से बचने के लिए वह अपने कर्मचारियों को अन्यदेशों की संस्कृति के बारे में सिक्षित करें तीन, अन्यदेशों की संस्कृतिक अध्यायन में निमलिकित मिंदू होने चाहिए बोलचाल की बाशा सामाचिक एवं पेशे के व्यवार पहनावा खानपान की आधते इत्यादी मफत लाल और द्योगिक समुने इसका प्रशिक्षण देना शुरू किया है उधारण अरब में पाउं का तलवा दिखाना बुरा माना जाता है चीन में प्रत्यकार्य मध्यस्तों के द्वारा होता है अफ्रिकन देशों में लोग पीले कपड़े नहीं पहनते हैं इत्यादी सेवी वर्गिय प्रबंद की परिवाशा जो की एडवन भी फिलिपो ने दी है इस बात को और अच्छी तरह समझाती है वे कहते हैं कि सेवी वर्गिय प्रबंद मानव संसाधनों की प्राप्ती विकास दे का नियोजन, संगठन, निर्देशन एवं नियंत्रन, संगठना अत्मक उद्देशों की प्रभावी प्राप्ती हेतु करना सेवी वर्गिय प्रबंद विबाग की मुख्यत निमलिखित कार्य होते हैं 1. कर्मचारियों की भरती एवं चैन, मानदे प्रबंद, कर्मचारी अवकाश प्रबंद, सेवी वर्गिय नियमों का क्रियानवन एवं संपादन, कर्मचारी अनुशाशन, भत्ते, तरक्की, स्थानांतरण, श्रम संबंद, कार्य वातवरण, श्रम संगठन, संगठन अलगा संगर्षों का प्रबंद, मानो संसाधन संस्थान नियोजन, प्रभावी संप्रिशन प्रब्ध पद्धती कर्मचारी मुल्यांकन पद्धती, कर्मचारी प्रसिक्षन एवं विकास, कर्मचारी शिक्षा, मानव संसाधन सूचना पद्धती, सेवी वर्गिय कारियों का समनवैन, कर्मचारी कल्यान, सामोहिक बारगेनिंग, सेवी वर्गिय संगठन के ढाचे में परिवर्तन, कर्मचा यहां तकी सेवी वर्गिये प्रबंद को सिव्यसाइक रूप में देखा जाता है। इसके निमलिखित कारण हो सकते हैं। प्रबंद और श्रम में मधुर संबंदों की स्थापना करना। व्यवसाइक वरण में हुए परिवर्तनों का प्रबंद करना। कर्मचारी में काम के प्रती अभिप्रेणन प्यादा करना तथा तला लगाओ की भावना प्यादा करना। पूरे संसार में व्यापक राजनायतिक प्रबंदों के कारण। राजनायतिक दर्शन में मूल भूत परिवर्तनों के कारण। तक्निकी विकास, व्यवसाय का वैश्वी करण, प्रशिक्षन एवं विकास की नहीं नहीं सुविधाएं एवं अफसर, शोध एवं विकास पर विशेज जोर. rumor Next Topic है व्यवार विज्यान परिभाशा, 1963 बेरे लसन यसल का यह कहना है कि व्यवार की विजवारिक विजियान-मानौ शास्तर-मानौ विज्यान के पारस्परिक शेत्रों में कुछ अर्तों में अधिक है, एवं कुछ अर्तों में उससे नियून है. मर्टन ने 1699 में व्यवार विज्ञान को बताया कि यह विशय अत्यांत प्राचीन है तथा उन्हीं अर्थात शामाज शास्तर राजनिती शास्तर आधी के सम्मिश्रण को ही एक नवीन विज्ञान के रूप में व्यवारिक विज्ञान माना गया है हिंडी एवं कर्टज के अनुसार, ट्रंसेक्शन या फिर व्यवार विज्ञान का अर्थ किसी शेत्र में घटने वाली संपूर्ण क्रिया जिससे सभी पक्ष एवं सभी चरण जो आपस में संबंदित हैं एवं निरिक्षण कहीं स्वयम एक सामान्य क्रिया का आंग है व्यवार विज्ञान प्रकृती एवं शेत्र व्यवारिक विज्ञान का संबंद अन्य अनेकों विज्ञानों से है व्यवारिक विज्ञान का शेत्र बहुत रहत्स दर पर है व्यवारिक विज्ञान के शेत्र का सहसा अंदाजा लगाना बहुत ही कठिन है वास्तों में इ पूर्व प्रचलित व्यावारिक विज्ञान के पुर्व विकास के पहले, इसे सोशल साइंस के नाम से पुकारा जाता था किन्तु सोशल साइंस व्यवारिक विज्ञान के पद्धतियों को पूर्ण रूप से व्यक्त करने में सक्षम नहीं है व्यवारिक विज्ञान केवल प्रत्यक्ष रूप से व्यक्त मानव व्यवार से संबंदित है यह सूचना जानकारी एकत्रित करने में अधिकरूची रखता है जबकि इसकी अपेक्षा सोशल साइंस निर्धारित आकणों पर आधारित होता है व्यवारिक विज्ञान की सीमाओं का निर्धारण करना कठिन है क्योंकि इसकी सीमाएं असप्रश्ट है अतह इसको समाजिक विज्ञान की सीमाओं से भिन करना कठिन है इसके अलावा व्यवारिक विज्ञान सोशल साइंस को जटिलता प्रणान करता है एवं ज्ञान के शेत्र को बढ़ाता है व्यवार विज्ञान का उपयोग ज्ञान अपने आप में मुलिवान इवं लावदायक हो सकता है परन्तो इसका अंतिम लक्ष तभी प्राप्त होता है जब इसका किसी कारे के लिए सदुपयोग किया जाए व्यवारिक विज्ञानों के अशोध परिणामों को अवशक्त्य अनुसर विबिन व्यवसाइक शेत्रों, शिक्षा कानून, स्वास्त, स्टिकित्सा उद्योग, सरकारी कारे विवं कृषियादी में भी उपयोग किया जा सकता है हमारे विस्त्रिक शेत्रों में उत्पन सामाजिक समस्याओं के समाधान के लिए विबिन व्यवसाय, कानौन, पुनरवास, शहरी, नवीनी करण, बाल अपराद के लिए व्यवारिक विध्यान अपने शोध कारियों के दौरा इन विशेश समस्याओं का समाधान खोचता है नेक्स टॉपिक है मजदूरी मजदूरी से आशे उस भुकतान से है जो करमचारी को कारे के प्रारिस्श्रमिक के रूप में दिया जाता है जो साप्ताहिक, पाक्षिक या मासिक होता है मजदूरी की राशी में अंतर कारे के गंटों में परिवर्तन के अनुरूप होता है मजदूरी प्राप्ट करने वाले व्यक्तियों की श्रणी में सामेने तह कारखाना में कार्य करने वाले श्रमिक तथा परीवेख्षिक की करमचारियों को संबिलित किया जाता है वोर्डर एवन हैनमेन के अनुसार मजदूरी उन श्रमिकों तथा अन्य गर्मचारियों को दी गई की शतिप उड़ती है जो अपने नियोकता के लिए वस्तुएं एवन सेवाएं उपलब्द करात करते हैं तथा उत्पादन कारियों के लिए नियोकता के उपकरणों का प्रयोग करते हैं बैन हैं के अनुसार मजदूरी एक समवेदा के अंतरगत की गई वह राशी है जो नियोकता द्वारा श्रमिक को उनकी सेवाओं के बदले में दी जाती है मजदूरी के स्तर नियुन्तम मजदूरी मिनिममम वेच से आशे उस मजदूरी की दर्स है जो श्रमिकों तथा उनके परिवार पालन पुषण के योग हो तथा उनकी चिकित्सा शिक्षा एवं मनुरंजन की व्यवस्ता कर सके अखिल भारती सेवा न्युजन्ग संगठन के अनुसार नियुन्तम मजदूरी वह मजदूरी है जो श्रमिक तथा उसके परिवार की बहुत इक आवशक्ताओं को पूरी करे उचित मजदूरी सामाजिक ध्यान शब्द के अनुसार उचित मजदूरी वह मजदूरी है जो श्रमिकों को समान कुशलता, कठिन और अरुचीकर कारियों के लिए प्राप्थ होती है यह मजदूरी संस्था द्वारा किसी प्रमाडिक स्तर पर निरदारिद की जाती है मार्शल के अनुसार किसी उद्योग में उचित मजदूरी उस मजदूरी के सापेक्षिक है जो सामानियता उद्योग में पाई जाए यद इश्रम की मांग में स्थिर्टा में पाई जाने वाले अंतर को ध्यान रखा जाए तो मजदूरी की दर का स्तर तथा अन्य उद्योगों में समान कर, कठिल और अरुचिकर कारियों के लिए प्राप्त होती है, यह मजदूरी संस्था दुबारा किसी प्रमाड़िक स्तर पर निरधारिथ की जाती है, पीगू के अनुसार उचित मजदूरी वह मजदूरी है जो श्रमिकों की कारे कुशल्टा के अनुपात में दी जाती है कारे कुशल्टा की माप श्रमिक के सामंत उत्पाधक्ता के आधार पर दी जाती है निर्वा मजदूरी बारतिय सम्विधान के नीती निर्धारक तक्तों राज्य धारत 43 के अनुसार राज्य सभी कर्मचारियों को निर्वा मजदूरी प्रदान करेगा न्यायाधिश हिंगिन्स के अनुसार निर्वा मजदूरी वह मजदूरी है जो श्रमिक को भोजन, आवास, वस्त्र, सामान या आराम, कठिन समय के लिए बचत संबंधिय आवशक्ताओं की संतुष्टी करती है तथा कलाकार की कला को पर्याप्ट संबान प्रदान करती है नेक्स टॉपिक है मजदूरी निर्दारक घटक प्रचलित मजदूरी दरें अन्यक नियोकता प्रचलित दरों के आदार पर अपनी मजदूरी की दर निर्दारित करते हैं मजदूरी की दर को निर्दारण के समय केवल स्थानिय बाजारों की दरें ही ध्यान में रखते हैं अपितु अपने ही उद्योग की किस्म एवं अन्य उद्योगों तथा सामान श्रमिक के लिए सामान वेतनमान का भी ध्यान रखा जाता है यदि किसी विशिष्ट प्रकार के श्रम की पूर्ती कम है तो उसके लिए मजदूरी की उची दर भी दी जा सकती है किन्तो श्रम एक परियाप्त मात्रा में उपलब्ध है तो दरे भी कम होंगी देशम्ता किसी उद्योग में दी जाने वाली मजदूरी इस बात पर निर्भर है करती है कि उद्योग की देशम्ता क्या है वे उद्योग जो अधिक लाब अरजित करते हैं प्राया अधिक मजदूरी देने में सक्षम होते हैं किंटु अधिकान शुद्योंग जो सामानियता कम लाब अरजित करते हैं, अपने कर्मचारियों को कम मजदूरी देते हैं। निर्वाह लागत मुल्य निर्देशक में परिवर्तन के साथ मजदूरी की दरों में भी परिवर्तन होता रहता है जिससे श्रमिकों की क्रे शम्ता को यथा संभव समान स्तर पर रखना आउशक है सौदेबाजी किसे मजदूरी निर्दारित की जाती है उत्पादक्ता मजदिरों क्या माप उत्पादिर वस्तिरों के द्वारा की जाती है अधिक उत्पादन करने वाले अधिक मजदूरी पाने के अधिकारी होते हैं तथा कम उत्पादन करने में कम मजदूरी होती है श्रमिकों की सौदेबाजी की शम्ता यह उद्योग जहां श्रम संग शक्तिशाली है वहां श्रम संग सामोहिक सौदेबाजी के माध्यम से अधिक मजदूरी प्राप्त करने में सफल होते हैं कारे की अपेक्षा हैं ऐसे कारे जिन में श्रम कौशल, उत्तरदाई तो एवं जोखिम की मातर कम होती है उनके लिए कम मजदूरी निर्दारित की जाती है तथा जिन कारियों में इन सभी गुणों की अधिक अवशक्ता होती है उसके लिए मजदूरी दरें भी मूची होती है मजदूरी नीतियां मजदूरी निर्दारण एक इनिश्चित योजना के अनुसार होना चाहिए जिससे की कारे संबंदी विवितता जैसे कुशलता, श्रम, उत्तरदायत, जोखिम, आदी के अनुसार मजदूरी का ढाचा तै किया जा सके तथा विभिन वेतन मानों में भिन्यता का ओचित प्रदर्शित किया जा सके मजदूरी की दरें, शेत्र में प्रचलित मजदूरी दरों के अनुरूप होनी चाहिए जिससे की श्रमिक संतुष रह सकें, आक्ष मजदूरी से संबंधित और द्योगिक विवाद उत्वन ना हो यदि कारे समान स्तर का है, समान रूप से कठिन है, तथा उसके क्रियानवन के समान कुशलता की आवशक्ता हो तो ऐसे कारे कर रही श्रमिकों को समान मजदूरी दी जानी चाहिए श्रमिकों की कारे प्रणाली के अंतर ग्यात करने के लिए समान प्रमापो का प्रयोग किया जाना चाहिए मजदूरी संबंधी परिवादों के निर्धारण है तो एक निश्यत प्रणाली का अनुकरण किया जाना चाहिए मजदूरी की दर निर्धारण करने के लिए प्रवधी कर्मचारियों तदा श्रम संगों को ग्यात होनी चाहिए मजदूरी का नियंतरन लागत, नियंतरन तधा प्रवर्तन श्रम बजट से किया जाना चाहिए मजदूरी व्यवस्था सरल बोध गम्य तधा कम घर्चिली होनी चाहिए मजदूरी बुकतान प्रणाली लोच शील होनी चाहिए मज़ोरी परियात होनी चाहिए जिससे कि श्रमिक अपना अपने परिवार का आसानी से पालन पोशन कर सके तथा जीवन में आने जाने वाली असंदिक दिताओं से अपनी रक्षा कर सके इसके अतिरिक्त सामाज में एक उसब भी सानागरी की भांती जीवन व्यतीद कर सके प्रबंद में प्रशासन शामिल है E.L.BREAK ने इस पक्ष में अपने विचार प्रस्तुत किये है इसके अंतरगत प्रक्रिया की नियोजन, संगठी, नीकरण, संचालन एवं नियंतरन शामिल होता है इसके अनुसार प्रबंद के कारियों का दो भागू में बाटा जा सकता है प्रशाशन प्रबंद, क्रियात्मक प्रबंद प्रबंद का उच्च स्थर सामानित प्रशाशन प्रबंद कहलाता है एवं निम्न स्थर क्रियात्मक प्रबंद कहलाता है रेखा संगठन यह संगठन का अत्यंत प्राचीन एवं सरल रूप है इस संगठन को सैनिक संगठन, लंबवत संगठन इवं स्केलर संगठन आधी विबिन नामों से भी जाना जाता है इस प्रकार की संगठन में अधिकार सरवच्य अधिकारी से निमनतम अधिकारी तक विबिन स्तरों से होते हुए सीधे तधा सपश्ट रूप से प्रवावित होते हैं इस प्रकार इस संगठन में अधिकार तथा उत्तरदाई तो उपर से नीचे की और सीधी रेखा में चलते हैं इसलिए इस रेखा संगठन कहा जाता है इस संगठन में प्रत्यक व्यक्ति अपने उपर वाले व्यक्ति के प्रती उत्तरदाई होता है और उसके नीचे वाले व् प्रवावी निर्देशन व्यवस्ता अपना विशेश ध्यान स्थान रखती है निर्देशन कारी के लिए प्रबंधकों को निम्नेकारिय करने होते हैं Supervision यानि परिवेक्षन, संप्रेशन यानि Communication, अभीपरेडर्ण यानि Motivation, नेत्रित्व यानि Leadership, समनवे यानि Coordination कारिशील पूंजी, Working Capital कारिशील पूंजी प्रत्येक फर्म के संचालन के लिए आवशक होती है कारिशील पूंजी की आवशक्ता बिन बिन संगठनों में अलग-अलग होती है कारिशील पूंजी की आवशक्ता को निम्रे लिखित प्रभावित करते हैं व्यवसाईक, व्यवसाई की प्रकृति एवं माकार, उत्पादन चक्र, विक्रे विकास, मांग शर्ते, उत्पादन नीती, मुल्य स्तरों में बरिवर्तन, क्रियात्मक प्रभाव शिल्ता की एवं भूमी का संस्था की उधार नीती. नेक्स्ट टॉपिक है प्रभंद में टेलर का योगदान. प्रोफेसर टेलर का पूरा नाम फ्रेडरिक विंसलो टेलर हैं. इन्होंने 1911 में वेग्यानिक प्रभंद के सिद्धान्थ का नामप पुस्तक की रचना की. यह पुस्तक प्रभंद के शेत्र में आनिक सुधार करने के लिए लिखी थी. इन्हें वेग्यानिक प्रभंद का जन्मदाता भी कहा जाता है. F.W. टेलर 1856 में जर्मनी के फिलडल्फिया शहर में जन्म लिया. 1878 में अमरिकन मिड्वेल स्टील में श्रमिक के तरह काम शुरू किया. 6 वर्ष के उबरांत 1884 में मुख्य अभियंता बने. 1898 से 1901 तक बैथल हम स्टील कंपनी में कारे किया. 1903 में दुकान का प्रबंद के रूप में अपने विचार प्रस्तुत किये. इसके योगदान को हम निम्न प्रकार से देखते हैं. प्रबंद को विज्ञान के रूप प्रदान करना, प्रबंद के सिद्धान्त, प्र विज्ञानिक चैन एवं प्रशिक्षन के सिद्धान्त, प्रमाणी करन के सिद्धान्त, कुशल लागत लेखा प्रणाली का सिद्धान्त, रिणनात्मक मस्दूरी का सिद्धान्त, मानसिक क्रांती का सिद्धान्त, क्रियात्मक संगठन का सिद्धान्त, प्रबंद की कारा प्रबंदयकों का उद्धर दायत्व, क्रियात्मक संगठन प्रणाली, सामगरी व संयंद्रों की प्रमापी करण कर जोर, प्रिलनात्मक मजदूरी प्रणाली, वज्ञानिक प्रबंद का दर्शन. नेक्स्ट टॉबिक है, सेंट्रलाइजेशन और डिसेंट्रलाइजेशन. नेक्स्ट टॉबिक है, सेंट्रलाइजेशन. प्रति रूप प्रकार होता है. कुंटन और ओर्डोनेल के अनुसार विकेंद्रिय करण के अधिकार की समस्या अंतरण के सिद्धांत की आधारबूत है. उस सीमा तक जहां तक अधिकार अंतरित नहीं किया जाता, वरन इसके केंद्रिय करिया कहा जाता है. फ्योल के शब्दों में प्रतियक वस्तु जिसके सहयकों का महत्व बढ़ता है, विकेंद्रि करण है. प्रतियक वस्तु जो उसे कम करती है, केंद्रि करण है. नेक्स टॉपिक है, रोकड का प्रबंद, that is cash management. जैसा कि सर्व विद्ध है कि रोकड का व्यावसाय में अत्यधिक महत्व होता है, बीना रोकड के किसी भी संस्था को चलाना कलपना मात्र है. कोई भी संस्था रोकड प्रबंद के चार आयामुक का प्रवावी डंग से प् होती है, पहला, रोकड नियोजन, दूसरा, रोकड प्रवाह का प्रबंद, तीसरा, निश्चित रोकड का विनियोग, रोकड के का पास रखने का उद्देश, रोकड पास रखने का निमलिखित उद्देश हो सकते हैं, एक, संस्था के लेन देन सुचारू डंग से चल सके दो आवक्षक्ता के समय संस्था के पास धन हो रहतरिया का प्रबंद रहतरिया चालू संपत्यों का एक भाग होता है रहतरिया को प्रायह निम्न भागों में बाटा जाता है कच्चा माल, प्रगती परकार्य अंतिम माल प्रहतरिया को पास रखने इसके भी वही उद्देश्य होते हैं जो रोकड के पास रखने के होते हैं इस तरह हम यह कह सकते हैं कि रोकड का प्रवंद कैश मैनेजमेंट अपने आप में एक काम है नेक्स्ट टॉपिक है निर्णे लेने की विधी या तकनीक या मूल तत्व निर्णे दो प्रकार से लिए जा सकते हैं परंपरागत विधी या फिर वैग्यानिक विधी परंपरागत विधी कंवेंशनल मेथर्ड भूत काल में प्रवंधक निर्ने लेने में लक्षनात्मक निदान की विधी का जो की चिकित्सकों में बहुल लोगपुरियती उप्योग किया करते थे चिकित्सकों ने अनुभाव से यह ज्याद कर लिया था कि प्रत्येक रोग के कुछ चिन्न होते हैं और उनका विश्वास था कि चिन्न जूठे नहीं हो सकते अत्व वे रोग का निदान लक्षनों के अनुसार करते थे पर अनुसार या लक्षन सदा विश्वस्निय नहीं होते वे जूठे भी हो सकते हैं और होते हैं इसलिए सलाकारों ने अब विशलेशन विधी अपनाई हैं जिसके अनुसार वे रोग का निदान, एक्सरे, रक्त पेशाप, इत्यादी की जाच के साहता से करते हैं अतह जब लक्षणों पर चिकित्सा शास्त्र में सदा निर्भण नहीं रहा जा सकता तो व्यवसाय में भी यह अश्वस्निय अविश्वस्निय होते हैं क्योंकि प्रायय देखा गया है कि विभिन समस्याएं समान प्रकार के लक्षण उत्पन्न करती हैं और वह समस्या स्वयम को अंगिनत रूप से व्यक्त कर सकती हैं अतह परंपरागत विधी के द्वारा सही निर्णय पर पहुंचना खठिन होता है दूसरा तरीका है विग्यानिक विधी या निर्णय लेने के चरण scientific method विग्यानिक विधी में निर्णय लेने के लिए निमलिके चरण उठाने होते हैं पहला समस्या का पता लगाना निर्णे लेने की वेग्यानिक पद्धती में सबसे पहला कदम यह निश्यत करना है कि वास्तविक समस्या क्या है समस्या का विशलेशन करना समस्या का गहन विशलेशन करना ज़रूरी है ताकि यह पता लगे कि निर्णे कैसे लेना है किस किस की राय लेना है समस्या हल करने के लिए वैकल्बिक हलों के खोज करना समस्त विकल्पों पर विकचार करने के पश्याद ही कोई विकल्प चुनना चाहिए समस्या सुझाने का सर्वुत्तम हल निश्यत करना जो विकल्प हमें सर्वुत्तम प्रतीत होता है उसे चुनना चाहिए साधन समंदी सीमाए समय सामगर और मानव दोनों, साधनों पर भी विचार करना आउशक होता है, कम साधनों से अधिक्तम लाब राप्त करने वाले हल चुनने चाहिए, निर्णे को कार्यानवित करना, निर्णे को प्रभाव पूर्ण डंग से समस्त लोगों की जायता से ही कार्यानवित किया जा सकता है, नि जलत निर्णेयों से होने वाले हानियों को रोकने के लिए ऐसी विवस्था की जाए जिसे भूल सुधार करने में सहस्ता हो। नेतरित्व की परिशभाशा हैं Definition of Leadership बर्नार्ड के अनुसार नेतरित्व का आश है व्यक्ति के वहवार के उस गुण से हैं जिससे वह अन्य लोगों को संगिंधित प्रयास से संबंधित कारे करने में मार्गदर्शन करता हैं कुंटज इवं ओर्डोनेल के अनुसार किसी लक्ष की प्राप्ति गेतु संदेश वाहन के माध्यम से व्यक्तियों को प्रवावित कर सकने की योग्यता निर्तरित्व कहलाती है निर्तरित्व की शैलियां Leadership style किसी भी व्यवसाय को विभिन परिस्थित्यों में विभिन प्रकार के नित्रित्व की आवशकता होती है व्यवसाय क्रियाओं के मार्दर्शन किस प्रकार किया जाए यह प्रवंधक की इच्छा और उपलब्द परिस्थित्यों पर निर्वत करता है प्रवसाईक जगत में प्रचलित नित्रत की शैलिया निम्न है नेता केंद्रित या निरंकुष ओटोक्रेटिक समू केंद्रित या जिनतंत्री डेमोक्रेटिक व्यक्ति केंद्रित या निर्बाध फ्री रहिन एक अन्य द्रिश्टी कुण से नेत्रित की शैलियों को इस प्रकार स्पष्ट किया जा सकता है अभी प्रिणात्मक या फरिशक्ती परिवेक्षि उपयुक्त विवेचन के आधार पर नेत्रित्य की विबिन शैलियों या स्वरूपों का अध्यन निम्र प्रकार से किया जा सकता है अभी प्रिणात्मक शैलियों मोटिवेशनल स्टाइल एक नेता जो विधी से अपने अनुयाईयों को मारदर्शन करता है और उन्हें कार यह तो अभी प्रिणात्मक विधियां प्रमुख हैं यह धनात्मक वह रनात्मक हो सकती हैं शक्ति शैली यह तीन प्रकार की होती है निरंकोष नेत्रित्तु सारे अधिकार नेता के पास केंद्रित होने पर इसे निरंकोषनेत्रित्तु कहते हैं जनतंत्रिय नेत्रित्व यह आधुनिक वा सर्वमान्य है, इसमें विचार विमर्ष किया जाता है, निरबाद नेत्रित्व, इसमें नेता कम से कम प्रबंद करता है, सब कुछ अन्याईयों अन्याई करते हैं, पर यह वेक्ष्य विधी, यह दो प्रकार की होती है, कर्मचार प्रवधान विधी इसमें नेता कर्मचारियों को सरवाधिक महत्व प्रदान करता है उत्पादन प्रवधान विधी इसमें नेता उत्पादन विधी पर सरवाधिक ध्यान देता है लक्षों को प्राप्त करना प्रात्मिक होता है हेंडरी फियोल त्वारप प्रतिपादित प्रबंद के सिद्धान्त फियोल ने अपने जनुभव के आदार पर प्रशासनिक प्रबंद समंधी कारियों को संपन्य करने के लिए 14 सिद्धांतों की रजना की है जो प्रबंदकों को अवशक दिशा प्रदान करते हैं ये सिद्धांत निम्न है कारी का विभाजन विशिष्टी करण के लाभों को प्राप्ट करने के लिए कारीों का विभाजन अवशक है इसका उद्देश यकम प्रयासों से अधिक एवं अच्छा उत्पादन करना है हैंरी फ्योल के अनुसार प्रत्येक व्यक्ति प्रत्येक कारे को करने की योग्य नहीं होता अतर जो व्यक्ति जिस कारे को करने की योग्य है उसे वही कारे दिया जाना चाहिए अधिकार इवं उत्तर दाइत्व दोनों घनिष्ट रूप से सम्बन देते हैं अपने दाइत्वों को निभाने के लिए अधिकारी को अधिकार प्रदान किये जाते हैं ये अधिकार उसे पद और व्यक्तित्व से मिलते हैं अनुशाशन अनुशाशन के अभाव में कोई भी प्रदिष्ठान समबल, सफल नहीं हो सकता अनुशाशन अच्छे नित्रित पर निर्भर करता है फियोल लिठी की कहा है बुरा अनुशाशन एक बुराई है जो प्राय बुरुईद नित्रित की कारण उतपन होती है अनुशाशन को बनाये रखना तीन बातों द्वारा संभव है सभी स्तरों पर अच्छे परिवेक्षक कर्मचारियों के साथ उचित समझोते तथा धंड की व्यवस्ता आदेश की एकता का सिद्दांद इस सिद्दांद के अनुसार प्रक्तिय कमच कर्मचारी को एक कारे के संबंद में एक ही अधिकारी से आदेश मिलना चाहिए क्योंकि अलग-अलग अधिकारियों से अलग-अलग आदेश मिलने पर या ब्रहम के कारण कारे संपन्य नहीं कर सकेगा जिससे कारे में रुकावट पैदा होगी और शमयकों पर विपरीत प्रभाव पड़ेगा निर्देश की एकता का सिद्धान्त हेंरी फ्योल ने इस पास्त को स्प्रष्ट किया है कि एक योजना एक मस्तिश्क से ही होना चाहिए अर्थात एक योजना से संबंदित निर्देशन किसी एक व्यक्ति से ही मिलना चाहिए इसके अभाव में योजना के क्रियानवन में अने कठिनाईयां उत्पन होती हैं व्यक्तिगत हितों की सामान ये हित के प्रती अधीनता इस सिद्धान्थ के अनुसार सामान्य हित व्यक्ति के हितों से उपर है अधा व्यक्तिकत हित की तुलना में सामान्य हित की और अधिक दियान देना चाहिए जहां तक की संभाव हो सके व्यक्तिकत हित में सामान्य हित की से और अनुरूप होना चाहिए साथवा, संपर्क शेंकला का सिद्धांद इस सिद्धांद के अनुसार उच्च एवं निमनक स्तरों पर के सभी पदाधिकारियों के मद्य औपचारिक संबंद निश्यत होना चाहिए जिस क्रम में संबंध स्तापित हो उसी क्रम में उसमें आपस में संपर्क होना चाहिए जो पदकद्यादिकारी इस संपर्क शिंकला का उलंगन करे उसे दंड दिया जाना चाहिए स्थाइत्त का सिद्दांद फ्योल ने कहा है कि कार्य अविधी में कर्मचारियों को अपनी सेवा वा कारी के स्थाइत्व की भावना होनी चाहिए नौकरी में स्थाइत्व न होने पुसे कर्मचारी पूर्ण लगन वा शमता से कारी नहीं करेगा तथा वह अन्य उत्तम कार्यों के लिए प्रयासरत रहेगा और इसका प्रत्यक्ष प्रभाव उत्पादन पर पड़ेगा पुरुसकार का सिद्धान्त फियोल का मत्था कि प्रेणात्मक मजदोरी श्रमिकों को अधिक कार्य करने के लिए प्रेजित करती है उन्होंने अपने सिद्धान्त में सपश्ट किया है कि संस्था में परिपारिश्रमिक पद्धती ऐसी होनी चाहिए जो संस्था इवं श्रमिकों दोनों के हिटों के अनुकूल हो उनकी दार्णा थी कि मजदूरी, पद्धती, संतोज जनक होने के साथ साथ समय पर उसकी भुक्तान की भी विवस्था होनी चाहिए दसवां, विवस्था का सिद्धान्थ विवस्था किसे आशय कर्मचारिय एवं सामगरी दोनों की उचित विवस्था से है फ्योल ने कहा है कि प्रत्यक वस्थू के लिए निश्चित स्थान नियत होने चाहिए प्रत्यक व्यक्ति को कारिस्थल पर निश्चित होना चाहिए तथा सामगरी के ववस्था ऐसी हो कि आनावश्यक्ष श्रती वह समय की बर्वादी को रोका जा सके समान्ता का सिद्धांद प्रत्यक व्यक्ति अपने सभी कर्मचारियों के साथ समान्ता का व्यवार करना चाहिए ऐसा करते समय प्रबंधक को बुद्धिमान, अनुभवी एवं अच्छी प्रकृति का होना चाहिए कर्मचारियों की सेवाओं की स्थिर्था इस सिद्धान्त के अनुसार एक कारे पर कर्मचारियों की सेवा की स्थेरता रहनी चाहिए वो कर्मचारियों को एक स्थान से दूसरे स्थान पर स्थान अंतरित नहीं किया जाना चाहिए जल्दी जल्दी स्थान अंतरण करने से व्यवसाय के सफल जंचालन में बाधा उत्पन्न होती है कारे की प्रगर्ती धीमी रहती है तथा कर्मचारियों में असंतोश की भावना बल्वती होती है प्रेड़ना या पहल प्रेणा से अभिप्राय किसी योजना को सोचने परस्तावित करने तथा उससे क्रियानवित करने की सुधंतरता से है सभी कर्मचारियों को समान रूप से प्रेणा के अवसर उपलब्द होने चाहिए 14. सहयोग व्यवसाय की सभलता कर्मचारियों में परस्पर सहयोग की भावना पर निर्भर करती है आदेश की एकता, वारता लाप, समान यह वैवार, आदी सिद्धांतों का पालन करगे सहयोग की भावना विक्सित किया जा सकता है Next topic है व्यवसाई की दो प्रमुक विशेशिताय निमलिकित हैं एक व्यवसाई द्वारा सामाजिक परिवर्तन दो व्यवसाई एक वैग्यानिक क्रिया है नेक्स टॉपिक व्यवसाईक नीती शास्त्र का अर्थ क्या है व्यवसाईक नीती शास्त्र का अर्थ व्यवसाहिक नीती शास्त्र व्यवसाहिक आचरण एवं व्यवार दिश्टीगत होता है व्यवसाहिक की नीतियों का निर्धारण इस प्रकार से किया जाता है कि वे सामाजी खेतों की अभिवरिद्धी एवं पूर्ती में शांसायक हो न केवल वे व्याबसाइक हीतों की पूर्ती के लिए निश्यतों व्याबसाइक निश्ठा एवं उसकी सही तस्वीर को उसके द्वारा अपनाई गई एवं क्रियानवित की गई नीतियों से देखा जा सकता है व्यवसाईक नीती शास्त्र वास्तों में व्यवसाईक के आजरण एवं व्यवार की एक संपुर्ण सहिता होती है व्यवार सहिता हैं विबिन देशों, समाजों एवं व्यवसावयों की विबिन दिशाओं एवं परिस्थितियों पर आधारित होती है समाजिक एवं स्व्यवसाई का भेक्षाएं भी इसके निर्धारण में एक महतुपुर्ण योगदान देती है मधूर ओध्योगिक संबंद विगत तीन वर्षों में बिगड़ते हुए ओध्योगिक संबंदों ने अर्थिववस्था के कुछ महतुपुर्ण शेत्रों को विपरीत रूप से प्रभावित किया है तथा इसके परणाम स्वरुप ओध्योगिक उत्पादन में गिरावट आई है श्रमिकों के हितों तथा कल्याण को सरकार अत्याधिक महत्व देती है लेकिन यह भी मानती है कि अर्थिववस्था के विकास के लिए प्रभंद एवं श्रमिकों दोनोंका सैयोग बहुत जरूरी है सरकार का यह विचार है कि त्री पक्षिय श्रम कॉन्फरेंस का पुनह जागरित किया जाए जिससे दोनों पक्षों का पेरा सहयोग राप्त किया जा सके तथा देशों देश के और योगिक शांती बनाय रगने में और प्रगती में सहूलियत हो सके नेक्स टॉपिक बोनस बोनस एक प्रकार का अभी प्रेड़न है जो कर्मचारी को अधिक लाब देने की स्थिती में दिया जाता है कर्मचारी इस बोनस से प्रवावित होकर अधिक कार्य करता है जिससे संस्था को और अधिक लाब होता है बोनस का निर्धारण अलग-अलग प्रवित्ती वाले उद्योगों एवं स्व्यवसायों की अलग-अलग दर से किया जाता है अधिक आये वाले लोग बोनस के लिए पात्रता नहीं रखते हैं व्यवसाय में आर्थिक आधार का महत्व Importance of Financial Based in Business निम्न कारणों से व्यवसाय में आर्थिक आधार का महत्वस पष्ट करने में सफलता होगी पहला लाब प्राप्ती की प्रेणा लाब प्राप्ती के लिए वस्तु भी निम है व्यक्तिगत अवशकतों की पूर्टी के लिए लाब अवशक है व्यवसाइक के विकास इवं अस्तित्तु को बनाए रखने एतु लाब आवशक है व्यवसाइक का पारिश्रमिक व्यवसाइक लाब है व्यवसाइक की सफलता वा कुशलता का मापन लाब है समस्त अर्थ व्यवस्थाओं में लाब को मान्यता दी गई है समाजिक दाइत्व की पूर्ती के लिए लाब आविशक है राश्ट्रिय लगू उद्योग निगम लिमिटेड नैशनल स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीस कॉर्पोरेशन लिमिटेड इसकी स्थापना लगू उद्योग को प्रोटसाहन देने और विकास करने के लिए फरवरी 1955 में की गई थी निगम की विट्रकृत पूंजी 30 करोड और प्रदत पूंजी 20.80 करोड रुपे है इसके कारे निमलिकित है किराया खरीद आधार पर लगू द्योगों को मशीने उपलब्द कराना सरकार के खरीद कारेक्रम के लिए लगू द्योग इकाईयों का पंजी करन करना कच्चे माल का वित्रण करना दुरलब कल पुर्जे यंत्र संगटक आधी उपलब्द कराना मशीनों की प्रोटोटाइप का विकास करना प्रशिक्षन तकनीक परामर्षव अन्य समान्यों सुविधाओं का विकास करना निगम ने पिछले 30 वर्षों के दोरान काफी प्रगती किया है इसने अब किराया खरीद के आधार पर 178 करोड रुपे की मूल्यकी मशीनों की आपूर्ती की है जिससे 800 करोड रुपे मूल्यकी से अधिक का रोजगार उत्पन हुआ है वर्ष 1984-85 में निगम ने 14,000 व्यक्तियों को प्रशिक्षन दिया वह 136 मशीनों आधिक रूप प्रोटेटाइप का विकास किया नेक्स्ट टॉपिक है पब्लिक एंड प्राइवेट सेक्टर कमपारिजन 1. स्वामित्व पब्लिक सेक्टर के समस्त उद्योग का स्वामित्व अप्रत्यक्ष निमंत्रण के रूप में शाशन, केंद्र या फिराज के पास रहता है जबकि निजी उद्योग संस्थानों में स्वामित्व किसी व्यक्ति या संहू के पास रहता है नीतियां पब्लिक सेक्टर की नीती अधिक्तम जनक, आकांशाओं एवं अवशक्ताओं की पूर्ती होती है जबकि नीजी स्वामित वाले उद्योग की नीती अधिक्तम लाग की होती है उद्देश्य पब्लिक सेक्टर का उद्योग स्थापना राष्ट्री आये के अभिवरिद्धी राष्ट्री आयाद का स्थापन देने के लिए या फिर राष्ट्रिय आत्मनिर्वड़ता के लिए होती है जबकि नीजी महांग आवशक्ता कम लागत में अधिक लाब होती है जनकल्यान के कारिय सर्वेक्षणों के अनुसार प्राइवेट सेक्टर के उद्योगों के प्रबंद की प्रकृती जनकल्यान कारी नीजी अधिक होती है मानवतावाधी दिरश्टीकोण पूब्लिक सेक्तर के संगठनों एवन उद्योगों का दिरश्टीकोण मानवतावाधी अधिक बुक्रािछा परतकि नीजी स्वामित के उद्योगों के वह संगठने हैं इन स्वामित्यों की प्रक्रिती बंद ख्रोत संगठनों की नीतियां स्वनिर्मित रहते हैं और या nights नियामों का ही का फालण होता है ओद्योगिक नीती 1985, 1980, 1991 इंडस्रियल पॉलिसी 1985, 1980, 1991 इस दशक में सरकार ने ओद्योगिक नीती को अत्यंत विवेक पुर्ण बनाने का प्रयास किया है इस ओद्योगिक नीती के प्रमुक लक्ष निर्मलिकित निर्दारित किये गए हैं आर्थिक विकास में आने वाली बादाओं को दूर करना गती शील ओद्योगिक वातवरण का निर्माड करना विकास विनियोग व उत्पादन की गती को त्रिवर करना इसके प्रभावी कर्यक कार्यान वन, कार्यान वयन, हेतू, सरकार ने निमलल मत्पूर्ण संशोधन किये हैं उत्योगों का विशद वर्गिगरण लाइसेंस प्राप्रिकायों ने 25 उत्योगों को मशीन ओजार, मोहरी कृत, चार पहिया वाहन, कागज और लुगदी, रसायन, पेट्रो रसायन, और उर्वरक मशिनरी उत्योग क्रिशी मशिनरी, डीजल इंजन, क्रेन, ट्राइप राइटर, विद्यूद उपकरण, रेल डबबव, सवारी डिबबा है उत्योगों को लाइसेंस मुक्त करना, मार्च 1985 में 25 विशद उत्योगों को लाइसेंस मुक्त कर दिया गया, अब इन्हें केवल परंजियन करवाना होता है पिछड़ शेत्रों में उद्योगों की स्थापना पर लाइसेंस की चूट, दिसंबर 1985 में MRTP अधिनियाम की धारा 21 वर 22 के अधिन चूट प्राप्य 27 उद्योगों में 22 को लाइसेंस मुक्त कर दिया गया, महा उद्योगों की निवेश सीमा में व्रिद्धी इलगू उद् दी गई, दूर संचार उपकरण उद्योग में गयर सरकारी शेत्र में की भागेदारी ने स्विचिंग और ट्रांस्मीशन उपकरणों के उत्पादन में 49% नीजी वो 51% हिस्सा केंदर अथवा राज्य के पास होना चाहिए, उद्योग रहित जीलों वो पिछड़े शेत् पिछड़ शेत्रों में उद्योग लाने वालों को लाइसेंस में प्रात्मिक्ता दी गई है, परिशिष्ट वन के संसोल शंस जोधन 1973 में कई उद्योगों की गोशना की गई, इसमें 30 उद्योग गया है, अतरिक्त शम्ता के पुनह प्रिष्ठांकन की उदार योजना, यह अप्रेल 1982 में तीन वर्षों के लिए लागू किया गया था, आधुनिक की करण वा उपकरणों की प्रती स्थापना को बढ़ावा, आधुनिक मशीनों को बढ़ावा दिया गया, 49% तक की व्रिधी को मान्यता दी गई, रुग्ण उद्योगों का पुनर स्थापन, चिर्प हर्थ, करगा, लगू और ग्रामू उद्योगों का विकास, 1985-86 के दोरां स्वा रजगार योजना की समयावधी और आगे बढ़ा कर, धाई लाख उद्यमी का लक्ष्य रखा गया है, उद्योगवार नीतियों की घोशना, सरकार ने अब इलेक्रिक्स नीती की सरकार होगा, वन भूमी का वन रोपन से विभिन प्रयोग के लिए केंद्र सरकार की पूर्व स्विक्रिती, और द्योगिक विकास के प्रशाशनिक निमंतर्ण में जो भी संस्थाय काम कर रही है, वे वन संग्रुट्षन नीयम, 1980 का पालन करने की हिदायत दी गई है, प्र प्रिज एक्ट, 1948 उद्देश, कारखाना अधिनियम, 1948 के निमलिखित उद्देश होते हैं, कर्मचारियों के स्वास्त सुरक्षा एवं कल्यान का ध्यान रखना, काम धंदों का निर्धारण करना, नव यूगकों एवं औरतों के रोजगार से संबंदित निर्णे लेना, क प्रश्न पत्र संबंदि, निर्णे में सायकता, व दंडों के निर्धारण में सायता करना, प्रमुक प्रावधान, स्वास्त, सुरक्षा, कल्यान, कारे घंटे, नव यूवक या बंद रोजगार, महिला रोजगार, प्रशाशन, वार्षिक अवश्काष, पेशे संबंद अधिक बीमारिया, दंड, कार खाने के लिए लाइसेंस, विश्राम या फिर मध्यांतर, शिफ्ट कार, अधिकारिय, सफाई, जहरोखा, इवं तापमान, पीने का पानी, रेस्ट रूम, कैंटीन, ब्रंच, या बच्चा घर आधी, कार खाना अधिनियम 1948 में वे सभी कार ख शतीपूर्थी अधिनियम 1943, Employee Compensation Act 1943, यह प्राकृतिक है कि कारेशाला में कारे करते वक्त दुरगटना हो सकती है, दुरगटना के कारणों का पता लगाकर सुरक्षा उपाय करना आती अवशक है, परन्तु फिर भी दुरगटना का होना प्राकृतिक है, इस दुरगटना स सुरक्षा पाने हैं तुरगटना कारखानों में कई उपाय किये जाएंगे, करमचारी शतीपूर्थी अधिनियम 1923 के इस देशा में एक महत्यों पूर्ण कदम है, शतीपूर्थी निम्न दशाओं में हो सकती है, दुरगटना से मृत्यू, पूरी अक्षम शारिरिक अधिनियम की धारा 2-1, द, निर्भर लोगों की सूची में निम्न को चामिल करती है, शतीपूर्थी निर्भर लोगों को दी जाती है, निर्भर लोग निम्लिक्थ हैं, एक विद्वा, भी नाबालिक बेटा, तीन अविवाहित पुत्री, चार विद्वा माता, पांच ब बदनी मर गई है साथ कानूनी रूप से वैधानिक पुत्री आठ अविवाहिद बेहन नौ विद्वा साली दस अविवाहिद कानूनी तोर से वैधानिक पुत्री श्रम संबंधी अधिनियमों की आवशक्ता नीड ओफ लेबर लेजिसलेशन श्रम संबंधी अधिनियमों की आवशक्ता निम्न कारणों से हो सकती है और द्योगिक शांती बनाये रखने के लिए और द्योगिक विकास की प्रक्रिया को उन्नत बनाने के लिए और द्योगिक विकास की गती को तिवर करने के लिए और द् की मजदूरी व वेतन से संबंधित अधिकार दिलाने है तो श्रमिकों का कारे संबंधि समस्याओं का समाधान करने है तो श्रमिकों की उत्पादन शमधा में व्रद्धि करने है तो मशीन संयंत्र इत्यादी की पूरी शमता का प्रयोग करना श्रम संबंधों को अधिक मधू के रोजगार को बंद कराना, सुविधाय उपलब्द कराना, श्रमिकों के परिवारों के लिए कल्याण कार्य करना, उनके जीवन के स्तर को उपर उठाना, कर्मचारियों को स्वास्त संबंदी सुविधाय प्रदान करना, रात के शिफ्ट में स्त्रियों को अलकाम ना कराना, चोट आधी की शती पूर्ती कराना, कर्मचारियों का भीमा आधी कराना, गर्पवती स्त्रियों का प्रसूती अवकाश प्रदान करना यदि कर्मचारियों की समस्याओं का शीग्र समाधान करना है, उनको संतोश या तनाव से दूर रखना है तो ओध्योगिक अधिनियमों को पूर्व प्रयोग उपयोग कर ओध्योगिक शक्ती स्थापित करना चाहिए यदि कोई भी उध्योग अधिनियमों का पालन नहीं करता या उनका उलंगन करता है तो कर्मचारी सरकार या ञ्यायले की शरण ले सकता है उस संगठन पर इस दशा में कारिवाही हो जाएगी ओध्योगी का दिनियम इसलिए बनाया जाते हैं ताकि विवादों को दूर किया जा सकें तथा ओध्योगी क्स्थानों की स्थापना की जा सकें श्रम संबंदों को मधूर बनाया जा सकें उद्योगी क्षान्ती बनाई रखने के लिए उद्योगी स्वतंत्रता बनाई रखना आवशक है नेक्स्ट टॉपिक है सेवी वर्गिय प्रबंद पॉल डी हैस्टिंग सर्व बोलते हैं सेवी वर्गिय प्रबंद की वह पहलो है जिसका उद्येश एक संगठन के श्रम संस्थनों के प्रभाव का उप्योग करना है बारतिय सेवी वर्गिय प्रबंद संस्थान कहता है प्रबंद की कार्य वह कार्य है वह भाग जो संगठन में मानवी संबंदों से संबंदत है सेवी वर्गिय प्रबंद कालाता है नेक्स टॉपिक है कार्य मुल्यांकन जॉब इवैलियोशन यह वह प्रक्रिया है जिसके द्वारा प्रत्य कार्य के शापेक्षिक वास्तविक मुल्य को इस प्रकार मुल्यांकन किया जाता है कि जिससे प्रत्य कारी के लिए उचित पारिश्रमिक की दरे निरदार्द की जा सकें। कारे मोल्यांकन किसी पद का वर्णन करने तथा विशलेशन करने की वह प्रक्रिया है, जिसके अनुसार उन्हें समूहों में बाटा जाता है, और विभिन पदों के लिए आवशक गुणों तथा उत्तरदाईत्य की तुलना करते समय सापेक्षिक मोल्य पर निरदारण किया जाता है। नेक्स टॉपिक है अंतराश्ट्रिय श्रम संग। हीतों की रक्षा मनोबल को उचा उठाना, प्रतिष्ठा बढ़ाना वो मानिता प्रदान करने जैसा कार्य करती हैं। प्रशिक्षन ट्रेनिंग किल्पों के अनुसार करमचारी में विशिष्ठ कार्य करने के ये योग्यता की वरिद्धी करना ही प्रशिक्षन है। डेल मोडर के शब्दों में प्रशिक्षन वह प्रक्रिया है जिसके द्वारा धन शक्ति को जो उसके द्वारा किये जाने वाले कार्य को योग बनाया जाता है अतह प्रशिक्षन सामान्य ग्यान के विपरीत विशिष्ट ग्यान है जिसकी अवशक्ता कार्य विशेश को निश्पादित करने के लिए होती है नेक्स टॉपिक है प्रबंध के कार्य नियोजन इस तरह नियोजन है तो प्रचलित मजदोरी की दरों, शरम बजार, शरम संगों की शक्तियादी की जानकारी होना आवशक है संगठन नियोजन के उपरांथ संगठन का कार्य प्रारंब होता है लक्षे एवं मुद्देश निरधारित कर लेने के पश्याद उन्हें क्रियानवित करने की समस्या रहती है जिसे प्रबंद संगठन के द्वारा करता है संगठन का आशय नियोजन द्वारा निर्दारित लक्षों की प्राप्ति करने से है निर्देशन सेवी वर्गिय प्रबंद का अन्य प्रबंद की कार्य है निर्देशन इसके अंतरगत अभी प्रेशन गती देना आदेश देना आदी सभी सम्मिलित है कर्मियों की क्रियाओं को निर्देशित करने के पश्चात उनमें समन्वे स्थापित करना आवशक है यह वह प्रक्रिया है जिसके अंतरगत नियोजन द्वारा स्थापित स्विक्रिती सिंधानतों एवं दिये गए निर्देशों के अनुसार क्रियानवित हो रहे हैं अत्वा नहीं इसकी जाँच करना तथा सत्यापन करना सम्मिलित होता है इसके अलावा भरती, पदोनती, स्थानांतरण, सेवा निवरिती, प्रशिक्षन, मजदूरी एवं प्रेणाय, सेवा संबंधी क्रियाय, सामोहिक, सौदेबाजी, स्वास्थ एवं चिकित्सा, सुरक्षा, सेवी वर्गिय, शोध, अभिलेक लिखना प्रबंद के कार्य हैं उसे उस दिन का वेतन नहीं मिलता है, इससे उसे आर्थिक हानी होती है, इसके साथ साथ उसके कारी कुशलता में कमी आ जाती है, कभी कभी नौकरी भी छूड़ जाती है, मालिक या नियोकता कोहानी, श्रमिक की अनुबस्थिती के कारण उत्पादन कार्य में बाधा इससे उत्पादन की मात्रा में कमी आती है, श्रमिकों के अचानक अनुबस्थिती रहने से मालिकों को अतिरिक्त श्रमिकों की विवस्था करनी पढ़ती है, जिससे उन्हें हानी उठानी पढ़ती है, राष्ट को हानी, अनुबस्थिती के कारण देश के ओद्योगिक वि कास में बाधा पड़ती है श्रमिकों वो मालिकों के बीच संगर्श बढ़ता है श्रमुकों की अनुपस्थिती की प्रवृत्ती का एक महां दुश्परणाम यह है कि इससे श्रमिकों वो मालिकों के बीच प्रेम भाव बढ़ने के स्थान पर संगर्श बढ़ते है अनुशा आवास्त और सुरक्षा के लिए नियोक्ता द्व़रा किया गया भुखतान। अवकाश के दिनों के लिए किया गया बुक्तान अतरिक्त कार्य समय के लिए किया गया बुक्तान बेरोजगारी बत्ते के रूप में बुक्तान परिवार निवारण में कर्मचारियों को कार्यक मुक्त रखने में नश्ट हुए समय का बुक्तान आवास तथा भोजन संबंधी बत्ते रात्री सत्र में कार्य पर बुलाने के अवस्था में किया गया अतरिक्त भुक्तान दुरगटना के समय नेशुल्क सेवा उपचार अलपाहार ग्री की सुविधा रास्ते दर पर भोजन इवं खाद ये समगरी उपलब्द कराना बचत तथा भविश निधी में आशदान विवा जन्म मृत्यु आदी के समय कर्मचारियों को दी गई आर्थिक साहता आवास बनाने के लिए आर्थिक साहता सेवा काल में नेश्वल के यात्रा सुविधा नेक्स्ट टॉपिक है सेवी वर्गिय प्रबंध के सिद्धान्थ अधिक्तम व्यक्तिगत विकास का सिद्धान्थ यह सिद्धान्द इस्थत्य की और संकेत करता है कि कर्मचारियों के व्यक्तिकत विकास होना चाहिए 2. उचित व्यक्ति को उचित काम का सिद्धान्द इस सिद्धान्द के अनुसार कर्मचारी का चैन व्यग्यानिक तरीके से किया जाए उच्छ मनोबल का सिद्धान्द कारे की दशाएं सुख सुधाओं को सुधार करना चाहिए ताकि कर्मचारियों में उच्छ प्रेड़ना का आदान प्रदान हो सामोहिक उत्तरदाइत्व का सिद्धांद कर्वचारियों में सामोहिक उत्तरदाइत्व की भावना का विकास किया जाना चाहिए व्यक्तिवाद को कम करना उचित है संयुक्त प्रबंद का सिद्धांद श्रमिकों की को प्रबंद में भागिदारी प्रदान करने से श्रम एवं पुंजी के मध्य मधुर संबंधों की स्थापना होती है प्रभावी संप्रेशन का सिद्धान्त संप्रेशन के अभाव में कर्मचारियों के मध्य अविश्वास की भावना जर्म लेती है उचित पुरसकार का सिद्दान्त, श्रमिकों को उनके कारेप का उचित पुरसकार दिया जाना चाहिए कर्मचारियों की नियुक्ति तथा कारे सौपना, इसके अंतरगत सेवी वरगिय विबाग व्यक्तियों के आवेदन पत्र ने आमिंतरत करता है ततपश्यात व्यग्यानिक विदी से परिक्षा इवं शाक्षात कार लेकर उनका चुनाओ करता है उचित पारिश्रमिक की वैवस्ता इसके लिए मजदूरी बुक्तान की विबिन पद्धतियों काम में लाई जाती है कारी विशलेशन कर्मचारियों के कारे विभाजन के लिए कारे विशलेशन करना आवशक होता है किसी कारे को पूरा करने के लिए किसी योग्यता के कर्मचारियों की आवशकता होगी इसका पता कारे से संबंदित क्रियाओं का विशलेशन करके ही लगाया जा सकता है कर्मचारी प्रशिक्षण एवं विकास कर्मचारियों का चुनाओं करने के पश्यात उनको उचित प्रशिक्षण दिया जाता है कारी को प्रभावी डंग से करने तथा कम लागत में पूरा करने के लिए कर्मचारियों को प्रशिक्षण करना अत्यंत आवशक है कर्मचारी प्रबंद के शेत्र में कल्याण के लिए बीमा, चिकित्सा, मनोरंजन, शिक्षा, आवास तथा शुविधाओं की व्यवस्ता सम्मिलित कराई है सिवी वर्गिय लेक रखना कर्मचारीों से संबंदे सभी सुचनाओं के लेक भी सेवी वर्गिय प्रबंद द्वारा रखे जाते हैं नेक्स्ट टॉपिक है अनुपस्तिती के कारण पहला, बीमारी दूशित भोजन, बुरी आवास व्यवस्ता, इत्यादी के कारण बीमार होकर अनुपस्तित रहना दूसरा, जलवायू परिवर्थन अप्रेल से जून तक श्रमिक गाउं चले जाते हैं तापमान अत्वा खेती के कारण अनुपस्तिती रात्री की पाली रात्री की पाली में काम करना कश्ट दैक होने के कारण अनुपस्तिती बढ़ती है ओद्योगिक दूरगटना है हमारे देश में ओद्योगिक दूरगटनाओं की दर बहुत ज्यादा है धार्मे केवं सामाजिक उत्सव दावज, शादी, जन्म, मरण और हर महीने एक दू त्यावार होने के कारण अनुपस्तित रहना दुरव्यसन शरागखोरी आदी दुरव्यसनों के शिकार होने के कारण जोकी अकेला पन या आवास की समस्या के कारण होती है अनुपस्तित रहना अनुपस्तित रहना उसके बाद न्यायले तता मुकदमे बाजी अग्यानता वरूडी वादी प्रकृती होने के कारण बुरी आदतों के कारण न्यायले जाने के कारण अनुपस्तित रिन ग्रस्तता, भारी रिन होने के कारण रिन दाता से बचने के चक्कर में अनुपस्तिती, हड़ताल वताला बंदी, हड़ताल वताला बंदी की दशा में श्रमिक गाउं चले जाते हैं, बहुत दिन बाद खुल जाने पर भी देरी से आते हैं, परियाप्त कल्यान कारी सवी सुविदाओं की कमी सुविदाओं के अभाव में अनुपस्तिती अन्य कारण धकान प्रवासी प्रवित्ती इत्यादी भी अनुपस्तिती के कारण है अनुपस्तिती लोको रोकने के उपाए काम की दशा में सुधार कारिक की दशाओं में सुधार करना चाहिए ताकि उनको काम करने में मन लगे तथा संतुष्टी एवं प्रसन्नता अनुभव करने लगे प्रिल्णा दायक मजदूरी व्यवस्था नियोकता को चाहिए कि वह अपने कारखानों में प्रिल्णा दायक मजदूरी व्यवस्था को लागू करे ताकि श्रमिक की आर्थिक दशा में सुधार हो अधिक मजदूरी पाने के लालच में उनमें कुछ अधिक कारे करने की प्रिल्णा उत्पन नहो दुरगटनाओं में सुरक्षा श्रमिकों की अनुपस्थिती का कारण कारखानों में आए दिन होने वाली दुरगटनाई भी है इन्हें रोकने के में यदी प्रबंधन किया जाये तो अनुपस्थिती की दर भी गटेगी चुट्टियों में समुचित व्यवस्था हम कारखानों में विश्येश्थ नीजी शेत्र में कारखानों में चुट्टियों की उचित व्यवस्था का अभाव है नियोक्तों को चाहिए कि वे अपने कारखानों के श्रमिकों के लिए चुट्टियों की विवस्था करें समूचित आवास विवस्था अनुपस्थिती रोकने के लिए उब्रोक्त उपायों के अतिरिक्त एक उपाय यह भी है कि श्रमिकों के रहने के लिए मकानों की उचित व्यवस्था की जाए अनुशासनात्मक कारिवाही डॉक्टर देशाई का द्रिणगत है कि अनुशासनात्मक करने पर अनुपस्तिती की समस्या को नियंत्रित किया जा सकता है किन्तु ऐसा तभी हो सकता है जबकि प्रवंद द्रिणता पूर्वक अनावश्यक अनुपस्तित रहना हानिकारक है सेवी वर्गिय नीतियों के मारदर्शकन है जो संगठन के कारियों को विबिन उदेशों की पूर्थी के लिए अच्छी तरफ चलाने में सायक होती है नीतियों के आधार पर एक संपूर्ण धांचा तयार किया जाता है जिससे प्रबंधक एक तरफ अच्छा प्रबंध करने में सफल होते हैं तो दूसरी तरफ कर्मचारियों को संगठन के प्रती जानकारी सुलब होती है सेवी वर्ये नीतियों का निर्माण और विकास कर्मचारी समूह करते हैं जबकि प्रबंधकिये नीतियों उच्छद उच्छादिकारी बनाते हैं इस प्रबंध की नीतियां प्रबंधक का मारदर्शन करती हैं तथा जंगठन के उद्देश स्पष्ट करती हैं रिचर्ड पी केलहूस नीतियां कारे को क्रिया रूप प्रदान करती हैं, ये समान्या आधार प्रस्तुत करती हैं, जिनके आधार पर नीरनाय लिया जा सके हैं। फिलपो के अनुसार नीति एक मानवकृत नियम हैं जो संगठन के उद्देशों की पूर्ती के लिए किया जाने वाले कारे का निर्देशन करती हैं, या दीर्ग कालीन योजना हैं जो कर्मचारी को कारे करने की दिशा ब्रदान करती हैं। उद्देश जेवी वर्गियर नीतियों के कुछ प्रमुक उद्देश निम्न हैं। वेतन की उचित दरें, मज़्दूरिय एवं वेतन की उचित दरें, निर्दारित करना ताकि श्रम्हे क एवं कर्मचारी संस्था के हित में कारे कर सके हैं। कि वे श्रमिकों तथा अन्य कर्मचारियों के हितों की रक्षा कर सकें नीती के बारे में जानकारी ऐसी व्यवस्था करना जिससे सभी कर्मचारियों की नीतियों के बारे में पूर्ण जानकारी प्राप्त हो सकें जिसके उपक्रम को उनका पूर्ण सहयोग प्राप्त हो सकें प्रशिक्षित व्यक्ति का चैन, उपक्रम के लिए प्रशिक्षित एवं योग्य व्यक्ति प्राप्त करना तथा सभी इस तरों पर कारिकर्ण व्यवस्ति ढंग से हो सके, हितों की रक्षा, उपक्रम में सभी व्यक्तियों के हितों की रक्षा करनी चाहिए, प्रबंधन में सहन सहभागिता, प्रवंद में कर्मचारियों को सहभागिता ब्रदान करना सेवी वर्गिय नीतियों की आवशक्ता सेवी वर्गिय नीती की आवशक्ता निमने कारणों से होती है संगठन तथा कर्मचारी दोनों की आवधार भूत आवशक्ता हैं प्राय संगर्ष में होती है अध़ प्रबंदकों को व्यक्तिगत अवशक्ताओं और संगटनात्मक अवशक्ताओं में सामंजस से अस्थाबित करना पड़ता है जिससे की निर्धारित नीतियां सभी कर्मचारियों पर सामान रूप से लागू होती हैं जिससे भेदभाव त नहांचे में परिवर्तन होने पर नीति में कोई परिवर्तन नहीं होता अधा नीतियां का निर्णायन के सभी सतर पर अधिकारियों का मार्गदर्शन करती हैं नीतियां निर्धारित लक्ष की प्राप्ति हेतु बनाई जाती हैं अधा कारी शीलता का मुल्यंकन करने के लि विशेश्ता है नीतियों का अर्थ विश्वास का व्यक्त करना है नीती का निर्धारण इस विश्वास पर किया जाता है कि सही बात को सही समर्थन प्राप्त की होना चाहिए नीती विस्तरित होनी चाहिए नीती का उद्देश प्रबंध को तथा प्रशाशकों को निर्नयात्मक एक रुपता की दृष्टी से मार्ग दर्शन प्रधान करना है तथा नीती विस्तरित एवं स्पष्ट होनी चाहिए नीती दिर्ग कालीन होनी चाहिए नीती में यह शम्ता होनी चाहिए कि वह वर्तमान तथा बविश्य की समस्याओं का निराकरण करने में शक्षम है इसलिए परियाप्त विचार विमर्ष के बाद नीतियों का निरधारण तथा क्रियानवेन किया जाना चाहिए नीतियां दूशित नहों नीती में यथा संभव सभी विश्यों पर को सम्मिलित किया जाना चाहिए इसमें कोई भी विरोधावास नहीं होना चाहिए नीती लिखित होनी चाहिए यदि नीती लिखित हो तो उसमें एक रुपता लाना संभव होता है तथा विवाद के समय लिखित नीती को आधार माना जाता है नीती विभागिये नीती के अनुरूप होनी चाहिए विभागिये नीतियां संगठन की आधार गुत नीतियों के अनुरूप होनी चाहिए नीती लोजदार होनी चाहिए नीती लोज के गुण होना चाहिए ताकि परिस्तितियों के अनुसार नीतियों को बदला जा सकें। सर्वमान ये नीती नीती ऐसी होनी चाहिए जिससे अधिकांश संगठन के करमचारी स्विकार करते हों तथा जो संगठन के उद्देश की प्राप्ति में योगदान करने वाली हों। प्रबंद की अर्थ शास्त्र की विशेवस्तु सम्व्यावसाइक फर्म होती है। इसलिए इसे फर्म का अर्थ शास्त्र भी कहा जाता है। प्रवाधिकरण हेतु लाब पर बेचने के लिए उत्पादन करने वाली हिकाईया फर्म कहलाती है। कुछ वैवार संबंधी से दान्त हुए विशे हैं जिन से पता लगता है कि उपभोकता क्रेवार किस प्रकार प्रवावित होती है। अंतरवर्तिय स्वाभिमान बनाम सिखी हुई प्रेणा है। भावनात्मक बनाम विवेकपूर्ण प्रेणा है। उपभोकता चल बनाम वस्तु चल। उपभोकताओं को निम्न पांच वर्गों में रखा जा सकता है। आदत नियंत्रित वर्ग प्रज्याशील वर्ग भावनात्मक प्रतिकर्मियों का वर्ग नया वर्ग संबेगी वर्ग। विप्णन प्रबंधन। प्रू जॉंसन के अनुसार विप्णन प्रबंध व्यावसाइक क्रिया का वाज़ शेत्र है, जिसमें विक्रे आंदोलन के चर्णों या कदमों से संबंध योजनाओं की स्थापना तथा क्रियानवयन संबलित होता है फिलेप्स एवं वेस्टिंग के मत में प्रबंध किया दृष्टी से विपढन तक पहुंचना विपढन प्रबंधन प्रबंध कहलाता है फिलीप कोटलर के अनुसार विपढन प्रबंध कार्यक्रेयों का विशलेशन नियोजन क्रियानवयन एवं निमंत्रन है यह करार्यक्रम ऐसे बनाये जाते हैं कि लक्षित श्रुता गणों में व्यक्तिगत तथा परस्परी क्लाब के उदेश से इच्छित परिवर्तन लाए जा सकें यह मूल्य परिवर्तन स्थान विवस्था एवं समन्वे पर गहरा विश्वास करता है प्रबंद की अर्थशास्त्र जोयल डीन की अनुसार प्रबंद की अर्थशास्त्र का अभी प्रायया दिखाना है कि किसी तरह से अर्थिक विश्लेशन का उपयोग व्यवसाइक नीती निर्दारण में किया गया है जोजेफ एल मैसी के अनुसार प्रबंद की अर्थशास्त्र निर्णे की क्रिया में प्रबंद द्वारा आर्थिक सिद्धान्द का व्यवार है अध्यन की सुईधा के लिए हम विपड़न कारियों को निमने प्रकार से रख सकते हैं वस्तियों का नियोजन करना था उनका विकास करना था कि उपभोकता को संतुष्टी हो सगे विपड़न में एक विक्रे कारे बहुत ही मत्तुपूर्ण होते हैं विपड़न का तीसरा कारे क्रत क्रे करना है विपड़न का कार्य वस्तु को उत्पादन स्थल से उपभोकता तक पहुचाना है विपड़न का पाच्वा कार्य वस्तु संग्रह है कभी तो संग्रह थोड़े समय के लिए अस्थाई रुप से किया जाता है कभी वस्तु को उत्पादन वा उपभोग के समय में अंतर होने से संग्रा करना किया जाता है विपडन का एक और महत्वन कारिवित्त कारिय होता है उत्पादन में कच्चा माल मशीन तेल मजदूरी वा संग्रा आधी के लिए भी धन की आवशक्ता होती है साथी दैनिक कारियों मौसमी आवशक्ताओं करेवित्त के लिए भी धन की आवशक्ता होती है धन का साखन जिसकी आवशक्ता बहुत वस्तु को अंतिम उपभोगता तक पहुचाने के लिए होती है विपडन के में वित्त कारिय कहलाता है जोखिम अनिश्टा के कारण उत्पन होती है जोखिम जैना होता है बाजार सुचनाओं का बहुत ही मतुपूर्ण कारे होता है यह व्यापार पर प्रभाव डालती है यह औशक है कि क्रेता और विक्रेता भिना वास्तविक रूप से वस्तू का निरक्षन किये खरीद हुए विक्री का सौधा कर सके विपडन अनुसंधान की रीती या तरीके विपडन अनुसंधान की व्यग्यानिक रीती अपनाने से अनुसंधान व्यत्तिगत धंग से हो जाता है तथा निशकर्ष अधिक विश्वसनी होते हैं इसकी रीती निम्न है विपडन समस्या को प्रदिभाशित करना स्थिति का विशलेशन करना अनुपचारिक ज्याज करना अनुसंधान योजना तथा डिजाइन तयार करना अनुसंधान वदेश्य निर्धारित करना रास्ता तया करना आवश्यक सूचनाओं को तया करना सूचनाओं के सुरूत तय करना आखड़े कंत्रित करने के लिए फर्म व प्रश्नावली तयार करना प्रश्नावली व फॉर्म का पूर्व परिक्षन करना नमूने का प्नियोजन करना तत्यों का संकलन करना तत्यों की सारणी विश्लेशन तथा व्याक्या करना अनुसंधान रिपोर्ट तयार करना मिश्रण के तत्तों में प्रत्येक में अलग-अलग की कई बातें शामिल होती हैं ये हैं उत्पाद मिश्रण प्रोडक्ट मिक्स विपड़न मिश्रण में कई बातें आती हैं जैसे उत्पाद का नियोजन करना उत्पाद की किस्म उत्पाद का रंग उत्पाद का ब्रैंड उत्पाद की, पैकेजिंग इत्यादी, स्थान मिश्रण, प्लेस मिक्स, यह विपणन मिश्रण का दूसरा प्रकार है, इसमें निम्न बाते आती हैं, बहुत एक वित्रण, वित्रण वाहिकाएं, संग्रहन, परिवहन स्टॉक, संबर्धन मिश्रण, प्रोमोशन मिक्स, वर्तमान वा संभावित, प्राहकों को किया जाने वाला संचार ही संबर्धन के साथ उप्योग में आता है, इसमें निम्न बाते आती हैं, विपणन एवं प्रचार, व्यक्तिगत वरिक्र, अन्या ऐसे कार्य जिससे विक्री बढ़ाई जा सगें, कीमत मिश्रण, प्राइज मेक्स, इसमें कुछ वस्तियों की अधिक कीमत पर बेचा जाता है, किसी को अंकित मूल्य पर तदा कुछ को छूट या बट्टा देकर बेचा जाता है, विभिन मूल्यों पर वस्तियों का विक्रे किया जाता है, इससे उसत लाब का अनुमान लगाया जाता है, कीमत नीती का विकास उद्देश्चों को द्यान में रखते हुई किया जाना चाहिए, कीमत निर्धारण में बारी घटकों में भागे की लोच वैदानिक बाधाएं नीतिक घटक प्रतिसपर्धा की प्रकृति पूर्ति करता और आर्थिक दशाओं को सम्मिलित किया जाता है, डेटा संग्रह के तरीके, प्रशनावली, प्रशनावली संग्रहन की एक महत्पूर्ण विदी है, शोद कारियों में इसका उप्योग काफी किया जाता है, प्रशनावली तियार करना एक कला है जो हर व्यक्ति के वश्की बात नहीं है, यह एक तकनीकी क्रिया है, प्रशनावली में शोद की वस्तू से संबंधित मुद्दों को लेकर प्रशन तयार किया जाते हैं ये दो परकार के हो सकते हैं खुले प्रशन ये वह प्रशन होते हैं जिनमें उत्तर देता को शब्द सीमा में नहीं बांगा जाता वह अपने मन से खुल कर उत्तर दे सकता है बंद प्रश्ण बंद प्रश्णों में उत्तर देता को शब सीमा में बान दिया जाता है तथा प्रश्णों के उत्तर हां या ना में दिया जाते हैं तथा प्रश्णों के उत्तर के स्वरूप में कोई विकल्प दिये रहते हैं, उत्तर देता को इन में से एक विकल्प को सही करना होता है, खुले प्रश्णों के द्वारा शोद करता अधिक से अधिक सूचना एकत्र कर लेता है, साक्षातकार, प्रात्मिक समंग एकत्र करने क शाक्षातकार सबसे प्रचलित विदी है, साक्षातकार के निमलिके दुगन होते हैं, सूचना एकत्रित करने की प्रमुक विदी है, साक्षातकार के द्वारा एकत्र हुई सूचना प्रशनावली से एकत्र हुई सूचना से विश्नस्नी होती है, शाक्षातकार के द्वारा क विश्वस्नियता बढ़ आती है अवलोकन यह समंग संग्रहन करने की विधी भी बहुत महत्पूर्ण है इस विधी के निम्लिकित लाब होते हैं समंग किया सूचना विश्वस्नियता होते हैं कम समय में अधिकाधिक समंग एकत्रत किया जा सकते हैं सुष्ती होती है अवलोकन की सीमाएं कभी गभी एकत्र किये हुए समंग एवं सुचनाएं विश्वस्निये नहीं होती सहभागी इसमें अवलोकन किये जाने वाले समू में शामिल हो जाता है तथा अवलोकन किया जाने वाला समू या जानता है कि उसको किसी विशेश उद्देश के लिए अवलोकित किया जा रहा है अग सभागी अवलोकन इस अवलोकन में अवलोकन करता अवलोकन कित समू में शामिल हो जाता है एवं अवलोकन किया जाने वाला समू यह नहीं जानता कि उसका अवलोकन किया जा रहा है विपणन प्रबंधक की भूमिका एक विपणन प्रबंधक में बहुत से गुणों का होना अवशक है सारधान तया एक विक्रे करता में जितने गुण की आवशकता है वे सभी विपणन प्रबंधक या कारेकारी में होने चाहिए लेकिन इसके साथ साथ प्रबंदकी अशमता एवं अन्य विभागों के साथ समन्वय की योगिता भी होनी चाहिए मुख्य रूप से विपणन प्रबंदक या कारेकारी में निम्न गुणों का होना अश्य अवशक है एक विपणन प्रबंदक अपने कर्मचारियों में उत्साह पैदा करने की भूमिका में होता है एक विपणन प्रबंदक कठिनाईयों के समय धहरे रखना बढ़ता है एक विपणन प्रबंदक में सही समय पर उचित निर्णे लेने के गुण होने चाहिए विपणन्द प्रबंदक में अन्य विवागों से संपर्क करने का गुण भी होना चाहिए यह संपर्क तीन प्रकार से होता है स्वयम अपने विवाग से संपर्क करने का गुण स्वयम अपने वितरकों से संपर्क समय समय पर करना चाहिए विपड़न प्रबंदक को अन्य संस्थानों से संपर्क स्थापित करने का गुण भी होना चाहिए विपड़न प्रबंदक में यह गुण होना चाहिए कि उसका दृष्टी कोण साफ हो जिससे की ध्याय की और पहुँचा जा सकें इसके लिए अधिकारों को छोटे प्रबंदकों को सौपा जाना चाहिए विपड़न प्रबंदक में एक प्रशिक्षन कारेकरम को चलाने का गुण भी होना चाहिए जिससे की व्यवसाय को प्रबंदक अवशक्ता अनुसर्ज मिल सकें एक विपणन प्रबंधत में अपनी संस्था के प्रती इवं संस्था के नीतियों के प्रती वफादारी का गुण होना चाहिए यदि वह किसी समय संस्था की नीतियों से सहमत नहीं है और कोई निर्णे उच्चे प्रबंधत द्वारा उस पर थोब दिया जाता है तो उसे अपनी सहमती प्रकट करते हुए उन निर्णेयों को उसी ब्रकार मानना चाहिए जैसे कि एक सिपाही अपने कमांडर का आधिश मानता है विपणन प्रबंधत में सानुबुती का गुण भी होना चाहिए उसमें स्वयम एक नमुना बनकर काड़े करने का गुण होना चाहिए जैसे कि वह उसके कर्मचारियों पर इसका अच्छा प्रवाव पड़े प्रबंध की अर्थशास्त्र की प्रकृती एवं कारिशेत्र प्रकृति प्रबंद की अर्थ शास्त्र कला एवं विज्ञान दोनों हैं कला इसलिए है कि कला हमें निर्देशित करती हैं काम करना सिखाती है और अपना विशय प्रस्तावित करती हैं विज्ञान का अर्थ है कि किसी वस्तू की प्रकृरिया का प्रति पद्धती पूर्ण से अध्यन करना प्रभंध की अर्थशास्त्र का स्वाभे जोटा है फर्म का सिध्धान्त मांग विश्लेशन स्थेस्थथा पुर्वा भासर फृपत के उतली में की मुल्य उत्पादन और व्योवार्व लाव क्प्रबंधन पुंजी प्रबंधन व्यहसाईक वातावरान हाल ही कि कुछ वर्षों में प्रबंदक एकार्थशास्तर के शेत्र के अंतरगत फर्म के सिध्धान्त क्रिया शोध रेखिये कारिक सामगरी नमूना थथा खेल का सिध्धान्त आधी को शामिल किया जाता है और इन्हें प्रबंद की अर्थ शास्त्र का एक अंग माना जाता है इन विबिन विदियों के अंध्यान यहां सप्षिक्ट रूप में यहां कर लेते हैं आशे, रूप, उद्देश, कारे विदी, मांग विश्लिशन तथा मांग पूरवा भास यह प्रबंद की अर्थ शास्तर का मुख्य शेत्र है क्योंकि व्यवसाय के कारियों का अंतेम परणाम विक्र है अता किसी भी व्यवसाय के लिए यह बहुत ही आवश्यक होगा कि वह अपनी वस्तु की मांग का अनुमान लगा सके और साथ ही साथ यह भी जान सके कि प्रतियोगी की वस्तूं की मांग के पीछे कौन सी शक्तियां काम कर रही है अतहिया कह सकते हैं कि मांग का विशलेशन और उन्मान उन शक्तियों को के पता लगाने से संबंदित हैं जो बिकरी को निर्धारित करते हैं और बिकरी की मांग से भी संबंधित हैं इससे संबंधित मुख्य विश्य निमलिकित हैं मांग निर्धारक शक्तियां मांग विभेद मांग पूर्वाबास लागत तथा उत्पाद विशलेशन एक सफल व्यवसाई के लिए आवशक है कि इस बात को अच्छी तरह जानता हो कि लागत के कौन-कौन से तत्व हैं उनका संपूर्ण लागत में किया स्थान है और लागत में परिवर्थन किन कारणों से हो रहे हैं लागत में अनिश्य निर्धा का कारण उसे पता होना चाहिए लागत का विशलेशन के अंतरगत हम विश्यों का अध्यान करते हैं लाघत का अर्थ्त वर्गी करण लागत उत्वादन संबन्द उत्वादन के पहमाने से संबन्द मितव्यकाएं तथा अभर्द अश्वा ओबंद्यारों cell दोट', प्रतियोगिता, विभिन रूपों की चर्चा की जाती है मूल्य संबंधी निर्ण नीती और व्यवार किसी भी व्यवसाय के सफल होने के लिए सही मूल्य नीती अत्यांतावशक है इस विश्य के अंतरगत हम निम्न बातों का अध्यान करते हैं पहला मूल्य नीतियां दूसरा मूल्य पद्धतियां विभय दात्मत मूल्य उत्पादन क्रे मूल्य मूल्य अनुमान लाब प्रबंद व्यवसाय का उदेश लाब अर्जित करना होता है और व्यवसाय कोई चलाने के यही सबसे शक्तिशाली प्रेड़ना है लाब ही व्यवसाय की सफलता का मापदंड है अधा उसे कैसे अधिक्तम किया जाए और स्थाई बनाया जा सके यह निर्णे करता के लिए सबसे महतुपूर्ण है लाब के संबंद में ही सबसे अधिकना अनिश्यतता वरतामान रहती है क्यों विद्यमान रहती है क्योंकि आयक तथा लावत तथा मूल्य अनिश्यत हो जाते हैं और तथा लाब के रूप में ब्रकट होते हैं अता लाब का प्रबंद सब बड़ा ही जटल विशय बन जाता है इसके अंतरगत हम निम्न विश्यों का अर्ध्यान करते हैं लाब का में पूंजी के रूप में व्यवसाय में लगा रहता है और पूंजी का प्रबंद वास्तों में बहुत जटल विशय है इस संबंद में जिन विश्यों का अध्यान आती आवशक हैं वे इस प्रकार हैं पहला पूंजी की लागत दूसरा प्रतिफल दर तीसरा व्यवसाय की लाता वरन. इसके अंतर गथ जिन विश्यों का अध्यान करते हैं वे इस प्रकार प्रकार से हैं विवसाय चक्रों की आवस्ता ओंन का, सरकारी नीतियों का, समाजिक प्रणाली का, आर्थिक प्रणाली का. इसके साथ ही हमने सारे में में जो टॉपिक्स में वो कवर कर लिया है अब इतना अगर आप अच्छे से पढ़ लेंगे तो आप आराम से पास हो जाएंगे मेरे नाम सुमित कुमार सिन्वपता है थैंक्यू